हेलो दोस्तों, मैं अर्जुन Arjun kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं बथुए दाल का सकपहता। बथुआ पहले से धुल लिया है, उसके बाद इसको थोड़ी देर के लिए पानी हरफ के लिए छोड़ दिया था। उसके बाद इसको अच्छी तरह से बारीक बारीक चक्कू की सहायता से इसको अच्छी तरह से चॉप कर लेंगे। उसके बाद करेंगे क्या, जब चॉप हो जाएगा उसके बाद थोड़ी देर के लिए इसे रख देंगे। उसके बाद लेते हैं कुकर छोटा सा, उसमें डालते हैं बथुए को। बथुआ डालने के बाद में इसमें डालेंगे कम से कम सौ ग्राम उड़द की दाल। उड़द की दाल हरी वाली होनी चाहिए। दाल डालने के बाद में इसमें डालते हैं पानी। पानी डालेंगे, ज़्यादा नहीं पानी डालेंगे, थोड़ा ही डालेंगे। उसके बाद इसमें डालते हैं एक स्पून लगभग नमक स्वाद अनुसार। उसके बाद में डालते हैं, उसके बाद में कुछ नहीं डालेंगे। उसके बाद में ढक्कन लगा के कुकर को बंद कर देंगे। उसके बाद इसमें लगाते हैं एक दो से लेके तीन सीटी लगाते हैं। उसका देख सकते हैं, ढक्कन खोलेंगे कुकर का, देख सकते हैं मेरा बथुआ लगभग बन के तैयार हो चुका है। अभी पूरा नहीं बना है, इस बीच में लगाना है छौंका, लाल मिर्च और लहसुन के लिए सारे इंग्रेडिएंट तैयार कर लिए हैं। तब तक इसे थोड़ा चला के देखेंगे कि पानी इसमें तो नहीं कम, अगर पानी कम होगा तो आप डाल सकते हैं अलग से गुनगुना करके, गर्म करके डालना है। उसके बाद इसमें क्या करेंगे, लेते हैं लगभग आधा स्पून हींग। हींग बाद में डालेंगे। उसके बाद इसी पानी में अच्छी तरह से अंगुली की सहायता से इसको अच्छे से घोल लेंगे। उसके बाद इसी में डाल देंगे हींग को, चला देंगे। तब तक मैंने छौंके के लिए इंग्रेडिएंट तैयार कर लिया है। एक लेते हैं छोटा सा फ्राई पैन छौंका वाला। उसके बाद इसमें डालते हैं ऑयल। ऑयल डालने के बाद इसमें डालते हैं थोड़ा सा जीरा, लगभग एक स्पून जीरा डालने के बाद इसमें डालेंगे लहसुन, कम से कम पाँच छः कली होने चाहिए। लहसुन डालने के बाद जब लहसुन पक जाए पूरी तरह से, तब उसके बाद लाल खड़े मिर्च डालना है। मिर्च डालने के बाद इसको अच्छी तरह से रोस्ट करेंगे, अच्छी तरह से पकाएंगे। उसके बाद करना क्या है, इसे कुकर में डाल देना है पूरी तरह से, एकदम छौंका लगा देना है। देख सकते हैं मेरा छौंका लग चुका है। उसके बाद में इस ढक्कन को हटा लेंगे अलग। उसके बाद चलाएंगे पूरी तरह से। देख सकते हैं मेरा उड़द और बथुआ का सकपैता बनके तैयार हो चुका है। उसके बाद लेते हैं एक प्लेट। प्लेट लेने के बाद उसमें डालते हैं थोड़े से चावल और थोड़ी सी सब्जी। उसके बाद करते हैं सर्व बथुए का। ऐसी वीडियो पाने के लिए Arjun kitchen को सब्सक्राइब कीजिए।